Welcome back. आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Premium Smart TV पर मिलने वाले कुछ, ओ माय गॉड थंडरिंग हो रही है। ओके, तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ कुछ ऐसे Smart TVs, मैं क्या बोल रहा था वो भूल गया। आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Premium Smart TVs पर मिलने वाले कुछ Best deals जो कि आपको डेफिनेटली मिस नहीं करने चाहिए। और अगर आपने अभी तक कोई Smart TV नहीं बाय करी है और आप Samsung, Sony या फिर LG जैसे ब्रांड्स की टीवीज लेना चाहते हैं, then ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिएगा। डेफिनेटली ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होने वाली है। इसी के साथ यहाँ पर जो टीवीज और डील्स मैं बताने वाला हूँ इनके ऊपर आपको काफ़ी अच्छे ऑफर्स मिल रहे हैं। मेरे हिसाब से लगता है कि ये जो डील्स हैं ये वैल्यू फॉर मनी डील्स हैं, इसलिए मैं एक स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ इस टॉपिक पर। बाय the way हो सकता है कि जो टीवीज मैं आपको रेकमेंड करूं वो शायद से आपके बजट और रिक्वायरमेंट में फिट ना हो, then उस केस में आप मेरी प्रीवियस वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हैं, या फिर अगर आप टाइम सेव करना चाहते हैं तो डायरेक्टली मुझसे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की जो आईडी है वो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। आप जस्ट मुझे अपना रिक्वायरमेंट और आपका बजट बताइए एंड then फिर हम मिलकर डिसाइड करेंगे कि आपके लिए कौन सा प्रोडक्ट बेस्ट है इस फेस्टिव सीजन सेल में। Don't worry, I will definitely help you out. मैंने इससे पहले लगभग सिक्स टू सेवन हंड्रेड सब्सक्राइबर्स की हेल्प करी है एक बेस्ट प्रोडक्ट चूज करने में, तो मैं डेफिनेटली आपको भी हेल्प करूंगा। एंड मेक श्योर अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो को यहाँ पर अब हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आप सभी को एक क्वेश्चन का आंसर देना चाहूंगा जो कि डेफिनेटली आपके मन में जरूर आने वाला है कि आखिरकार हमें Premium ब्रांड्स की टीवीज क्यों बाय करनी चाहिए। बिकॉज कंपैरेटिवली बजट टीवीज हमें काफी कम प्राइस में काफी अच्छे स्पेसिफिकेशंस देखने मिल जाते हैं और कुछ टीवीज ऐसे हैं बजट कैटेगरी में जो कि Samsung, Sony, LG से भी थोड़ी सी बेहतर पिक्चर क्वालिटी देते हैं। तो क्यों हमें ये Premium ब्रांड की टीवीज कंसिडर करनी चाहिए? देखिए, budget brands and premium brands के दोनों के ही अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं। डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट और आपकी प्रेफरेंस क्या है। मैं ऐसा नहीं कहता कि जो बजट ब्रांड की टीवीज वो बिल्कुल अच्छे नहीं है, आपको नहीं लेना चाहिए, वो लंबे समय तक नहीं चलेंगे, और ना ही मैं ऐसा कहता हूँ कि आपको सिर्फ और सिर्फ Premium ब्रांड के ही टीवीज लेने चाहिए। डिपेंड करता है कि आपकी प्रायोरिटी और आपके प्रेफरेंसेस क्या क्या है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर बात करी जाए Premium ब्रांड की टीवीज की, लाइक Samsung, Sony या फिर LG की, तो ये ब्रांड्स पिछले कई सालों से इस इंडस्ट्री में है और इस समय भी ये one of the leading brand है in terms of television technology, quality and के तरफ से काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स भी आपको देखने मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको प्रोडक्ट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है एंड ये ब्रांड्स पिछले कई सालों से इंडिया में है, तो इनकी जो आफ्टर सेल सर्विस है और इनकी जो सर्विस नेटवर्क है वो भी काफ़ी अच्छी है। मोस्ट ऑफ द जो बजट ब्रांड्स हैं वो थर्ड पार्टी कंपनीज को यूज़ करते हैं सर्विस देने के लिए, लेकिन अगर आप LG, Sony या फिर Samsung की टीवी लेंगे तो वहाँ पर जो इंस्टॉलेशन के लिए आते हैं या फिर जो सर्विस के लिए आते हैं वो उन ब्रांड्स के ऑफिशियल पार्टनर्स होते हैं, ना कि किसी थर्ड पार्टी के थ्रू आपको सर्विस प्रोवाइड कराई जाती है। तो एक बेनिफिट होता है और रूरल एरिया में भी इन ब्रांड्स की जो है आपको सर्विस अच्छी खासी देखने मिल जाती है। और एक यहाँ पर मैं बात कहना चाहूँगा कि यहाँ पर इनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं ये मोस्ट ऑफ द कंपोनेंट जो है वो खुद के बनाए हुए यूज़ करते हैं। वही अगर मैं बात करूँ बजट ब्रांड्स की, स्पेशली जो आजकल कुछ नए स्मार्टफोन ब्रांड्स अपने टीवीज ला रहे हैं, वो ऐसे मतलब कि एक ऑलरेडी कंपनी होती है जिसको कॉल करते हैं भैया हमारा नाम पे एक टीवी बना के दे दो, फिर वो उनके पास जो भी टीवीज अवेलेबल होती है वो मिला जुला के बना के ब्रांड नेम चिपका के दे देते हैं। फॉर एग्जांपल एसर का ले लीजिए, तो ये स्टार्टिंग में ऐसे ही होता है, मतलब ऐसा कुछ आर एन डी वगैरह इन्वॉल्व नहीं होती है। ऑलरेडी इंडिया में बहुत सारे कंपनीज हैं जो कि टीवीज मैन्युफैक्चर करते हैं। अगर मेरे पास बहुत पैसा आ जाए तो मैं भी अभी Tech Start नाम की टीवी बनवा के रख दूंगा। तो स्टार्टिंग में चीज़ें ऐसी ही होती हैं, लेकिन फिर बाद में अगर ऑब्वियसली बात है जैसे मी वगैरह ब्रांड्स हो गए तो ग्रो करने के बाद वो फिर अपना रिसर्च वगैरह करते हैं, फिर वो थोड़ा सा बेहतर टीवीज लाते हैं। लेकिन रियलिटी ये है, तो यहाँ पर अगर आपका बजट है और आपका बजट अलाउ करता है और आपकी प्रेफरेंस जो है वो after sale service, product quality, इन सब चीज़ों को लेकर ज़्यादा है, देन डेफिनेटली आपको Premium ब्रांड के टीवीज कंसिडर करने चाहिए। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि जो बजट ब्रांड्स हैं वो अच्छे नहीं है, बजट ब्रांड्स में से भी कुछ ऐसे ब्रांड्स जो कि काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स देते हैं काफ़ी कम प्राइस में, जिसमें व्यू है एंड हाईसेंस भी काफ़ी अच्छा कर रहा है, बिकॉज व्यू की टीवीज भी अभी हाईसेंस ही मैन्युफैक्चर करता है। हाईसेंस की सर्विस नेटवर्क उतनी ज़्यादा बेहतर नहीं है। इसके अलावा बात करी जाए तो शीबा की, मोटोरोला एंड नोकिया की सर्विस भी थोड़ी सी मतलब है अगर रूरल एरिया में रहते हो, बाकी अगर आप सिटीज़ वगैरह में रहते हो तो वहाँ पर आपको अच्छी सर्विस मिल जाती है। तो ये सब ब्रांड्स थोड़ा सा अच्छा कर रहे हैं, आप डेफिनेटली उनके भी टीवीज कंसिडर कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपका बजट अलाउ करता है देन आप इन ब्रांड्स को भी कंसिडर कर सकते हैं। वेल, बहुत होगी बक बक, यहाँ पर बात करते हैं डील्स एंड ऑफर्स की। तो सबसे पहली डील जो है वो आपको पूरे Samsung TVs पर मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, Samsung के सभी टीवीज़ की प्राइसेस अभी कम हुई है। तो अगर आप Samsung की 32-inch की टीवी लेना चाहते हैं जो कि नॉर्मल डेज में उन्नीस हज़ार बीस हज़ार रुपये की देखने मिलती है, वो इस समय आपको 18,500 रुपीज़ में देखने मिल जाएगी। और Amazon पर आपको HDFC कार्ड के थ्रू डिस्काउंट मिल जाएगा और जो फ्लिपकार्ट है उस पर आपको एक्सिस और शायद से ICICI बैंक के कार्ड पर डिस्काउंट मिलने वाला है। तो आपके पास अगर कार्ड है तो वेल एंड गुड, आपको और भी डिस्काउंट मिल जाएगा। तो 32-inch में आप Samsung की टीवी कंसिडर कर सकते हैं। बीस हज़ार रुपये के रेंज में काफ़ी अच्छी टीवी है, 2020 का मॉडल है और टीवी में आपको गूगल वॉइस असिस्टेंट, अलेक्सा और बिक्सबी का सपोर्ट देखने मिल जाता है और टीवी के अंदर आपको सभी ऐप्स का सपोर्ट भी देखने मिल जाता है। तो अगर आप 32-inch Tv लेना चाहते हो तो Samsung की वंडर एंटरटेनमेंट Smart tv को आप कंसिडर कर सकते हैं। इसका 43-inch वाला वेरिएंट भी आता है, लेकिन वो भी फिलहाल स्टॉक में नहीं है, शायद से आपको फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा, वो भी काफ़ी अच्छा डील है। तो ये दो टीवीज जो है बजट सेक्शन में आप कंसिडर कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं कुछ रियल डील्स की जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है और मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा आप सभी को। तो यहाँ पर जो पहली डील है वो आपको Samsung के क्रिस्टल 4K और 4K प्रो सीरीज पर देखने मिल रही है। Samsung Crystal 4K and 4K Pro Samsung की तरफ से इस साल के बजट कैटेगरी के 4K TVs हैं जो कि काफ़ी अच्छे निकल कर आते हैं। 4K प्रो और 4K में क्या डिफरेंस है? कोई डिफरेंस नहीं है सिवाय रिमोट के। 4K प्रो वाला है जिसके अंदर आपको रिमोट के अंदर वॉइस असिस्टेंट बटन देखने मिल जाता है और जो नॉर्मल 4K है उसके अंदर आपको वॉइस असिस्टेंट का बटन नहीं मिलता है, बाकी आपको सारी चीज़ें सेम मिलती हैं। आप चाहें तो 4K वाला बाय कर सकते हैं बिकॉज उसमें आपको वॉइस असिस्टेंट नहीं मिलता है, इस वजह से प्राइसिंग भी कम है। बाद में अगर आपका फ्यूचर का फ्यूचर में मन करे तो आप अलग से एक रिमोट ले सकते हैं वॉइस असिस्टेंट वाला। वेल, यहाँ पर जो Samsung क्रिस्टल 4K है उसका 43-inch वाला वेरिएंट आपको सेल में Amazon के ऊपर थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का देखने मिल जा रहा है। एक बात यहाँ पर ध्यान रखना, जब भी आप Amazon पे कोई प्रोडक्ट बाय करो बाय नाउ के बटन के नीचे ना कूपन डिस्काउंट का ऑप्शन होता है, वहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर देना। बहुत से प्रोडक्ट पर मिलता है तो बहुत लोग मिस कर देते हैं, वहाँ पर आपको डिस्काउंट वगैरह मिल जाता है। लाइक यहाँ पर मैं अगर बात कर रहा हूँ Samsung crystal four K pro की, फोर के की, तो इसमें आपको I think one thousand rupees का डिस्काउंट मिलता है, जैसे आपको अप्लाई पर क्लिक करना होता है। तो मेरे हिसाब से थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में Samsung की forty three inch four K TV जो कि पहले थर्टी एट की मिल रही थी, काफ़ी अच्छी डील है। बहुत से सब्सक्राइबर्स मुझे मैसेज करते हैं कि भाई थर्टी फाइव तक का बजट है, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप one thousand rupees extra add कीजिए और Samsung की ये फोर के टीवी बाय कर लीजिए। इसमें वी ए पैनल दिया गया है, तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट वी ए पैनल की है देन डेफिनेटली आप इस टीवी को कंसिडर कर सकते हैं। बाकी ये Smart tv है, गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट आपको मिलेगा लेकिन रिमोट में नहीं मिलेगा। अगर आपके पास गूगल होम मिनी वगैरह है तो आप उससे डायरेक्टली कमांड वगैरह दे सकते हो। बाकी पूरी सर्टिफाइड टीवी है, सभी ऑफिशियल ऐप्स का सपोर्ट आपको मिल जाएगा। इसका जो 50 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल जाएगा। बाकी जो 55 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको fifty one point five thousand rupees में देखने मिल जाएगा और जो 65 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको एटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी डील्स हैं, आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। बाकी जो फोर के प्रो है जिसके अंदर आपको वॉइस असिस्टेंट मिल जाता है, ये भी आपको काफ़ी अच्छे प्राइस पर मिल रहा है। यहाँ पर जो 43 इंच वाला है वो आपको थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ में मिल रहा है, काफ़ी अच्छी डील है। प्लस अगर आपके पास कार्ड वगैरह हुआ तो और भी अच्छा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। जो 50 इंच वाला है वो आपको फिफ्टी टू थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल रहा है और जो 55 इंच वाला है वो आपको फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल रहा है। 55 इंच वाले में आपको कूपन डिस्काउंट मिलेगा, जस्ट अप्लाई पर क्लिक कर देना। बाकी जो 65 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से ये Samsung की टीवीज पर काफ़ी अच्छी डील्स मिल रही है अगर आप बजट Samsung की टीवीज लेना चाहते हैं तो। अब बात करते हैं मेरे फेवरेट Smart tv सीरीज की। जी हाँ, Samsung The Fram 2021। जी हाँ, Samsung The Fram की जितने भी Smart TVs हैं सबकी प्राइसेस यहाँ पर कम हुई है और इन सभी टीवीज के साथ में आपको फ्री बेजल्स दिए जा रहे हैं व्हाइट कलर में, जो कि काफ़ी अच्छी डील है मेरे हिसाब से और डेफिनेटली आपको मिस नहीं करनी चाहिए। अगर आपका बजट 60 एंड अबाव का है और आप उसमें क्यूलेड टीवी लेना चाहते हैं जो कि काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ आए, देन डेफिनेटली आप Samsung कंसिडर कर सकते हैं। और दी फ्रेम की बात करी जाए तो ये डुअल पर्पस Smart tv है, Smart tv भी है और आप इसे एज अ आर्ट वर्क भी यूज़ कर सकते हैं और वॉल पर लगाने पे पता नहीं चलता कि आपने टीवी लगा रखी है या फिर आपने कोई फोटो फ्रेम या फिर आर्ट वर्क लगा रखा है। तो ये है ब्यूटी Samsung The Fram की। यहाँ पर इसका जो 43 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल जाएगा। जो 50 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल जाएगा। 55 इंच आपको eighty four thousand five hundred rupees में मिलेगा। इसमें आपको कूपन कूपन अप्लाई पर क्लिक करना होगा, आपको डायरेक्टली 5500 का डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद ये टीवी आपको 84.5 की पड़ेगी। 65 इंच वाला वेरिएंट आपको one lakh twenty two thousand rupees में देखने मिल जाएगा। मेरे हिसाब से ये टीवीज काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट वी ए पैनल की, आप ज़्यादा एक्सट्रीम एंगल्स पर टीवी एंजॉय नहीं करते हैं, देन डेफिनेटली इस बजट में Samsung The Fram काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। 55 एंड 65 इंच वाले जो वेरिएंट्स है वो P S five ready smart TV है, आप फुल पोटेंशियल पर गेमिंग कर सकते हो।
वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिल जाती है आपको, बाकी सारे गेमिंग फीचर्स भी मिल जाते हैं H D M I two point one port के साथ में। तो काफ़ी अच्छी डील्स है Samsung के टीवीज़ पर। तो फिलहाल ये दो सीरीज़ हैं जो कि मैं आपको रिकमेंड करूँगा। बाकी Samsung के और बहुत सारे मॉडल्स हैं लेकिन वो ऑनलाइन प्रॉपरली अवेलेबल नहीं है। तो अगर आप बाकी सारे डील्स लेना चाहते हो, बाकी सारे टीवीज़ लेना चाहते हो, लाइक नियो क्यूलेड हो गया, ये सब लेना चाहते हो तो आप ऑफलाइन विजिट कीजिए। ऑफलाइन मार्केट में आपको काफ़ी अच्छी डील मिल जाएगी। ऑनलाइन प्रॉपरली अवेलेबल नहीं है, मतलब जो सेलर्स हैं वो उतना ज़्यादा मतलब वेरीफाइड नहीं है, तो ट्रस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है। दैट्स वाई मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप बाकी टीवीज़ लेना चाहते हो लाइक ए यू एट थाउजेंड वगैरह लेना चाहते हो तो आप ऑफलाइन विजिट कीजिए। वेल, बात कर लेते हैं अब यहाँ पर हम एल जी की टीवीज़ की। अगर आपकी रिक्वायरमेंट आईपीएस पैनल की है, फैमिली मेंबर्स अलग अलग एंगल्स पर टीवी एंजॉय करते हैं, आप ये ग्राफ कंसिडर कर सकते हैं। अगर आपकी सिटिंग पोजीशन जो है वो 45 के अंदर होती है तो उस केस में आप वीए पैनल ले सकते हैं, आपको काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिलेगी। और आपकी सिटिंग पोजीशन 45 एंड अबाव है देन उस केस में आपको आईपीएस पैनल वाली टीवी कंसिडर करनी चाहिए। और आईपीएस पैनल का जब नाम आता है तो एलजी एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन निकल कर आता है। एलजी इस साल अपने टीवीज पर आपको टोटल थ्री इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी दे रहा है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी बेहतरीन डील है। एलजी की 32-inch Tv मैं आपको उतना रिकमेंड नहीं करूंगा बिकॉज उसमें कुछ ज़्यादा स्पेसिफिकेशन अच्छे मिलते नहीं है। उसके कंपैरिजन में आप जो है Samsung कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन एलजी की जो 43-inch full H D TV है उसे आप कंसिडर कर सकते हैं, thirty two thirty three thousand rupees की मिल जाएगी। एंड फोर के सीरीज़ की बात करी जाए तो L G U P seven five double zero और U P seven seven two zero ये दो टीवीज़ आपको मिल जाएंगे एल जी की तरफ से budget four K smart TV के तौर पर। यहाँ पर L G U P seven five double zero और सेवन सेवन डबल ज़ीरो में डिफरेंस यही है कि जो सेवन सेवन है उसमें आपको बेजल्स थिन मिलते हैं और आपको जो रिमोट है वो स्मार्ट रिमोट मिलता है। इसके अलावा कोई भी मेजर डिफरेंस आपको नहीं मिलता है। तो U P seven five double zero जो है वो आपको तीन साल की वारंटी के साथ में जो 43-inch वाला वेरिएंट है वो आपको thirty seven thousand five hundred rupees में देखने मिल जाएगा। और कल तक इस टीवी के साथ में ये पर्टिकुलर 43-inch वाले वेरिएंट के साथ में आपको मैजिक रिमोट भी अलग से फ्री दिया जा रहा था, जिसकी कीमत फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ थी। तो इसमें आपको वॉइस रिमोट तो मिलता नहीं है, लेकिन कल तक आपको एक फ्री रिमोट भी दिया जा रहा था, जो कि मेरे हिसाब से इस डील को काफ़ी अच्छा ऑप्शन बना रहा था। लेकिन अब वो ऑफर अभी नहीं है, लेकिन अगर आप एक बार लिंक पर क्लिक करके देख लीजिए, शायद से ऑफर फिर से आ चुका होगा। तो यहाँ पर ये भी काफ़ी अच्छी डील है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट आईपीएस पैनल की है तो आप L G U P seven five double zero का 43-inch वाला वेरिएंट जो है वो 37.5 में ले सकते हैं। इसका जो 50-inch वाला वेरिएंट है वो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल जाएगा। 50-inch वाले एल जी के जितने भी वेरिएंट्स हैं उसमें आपको वी ए पैनल मिलता है, तो ये बात यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। बाकी जो 55-inch वाला वेरिएंट है U P seven five double zero का वो आपको 53 का मिल जाएगा, और जो 65-inch वाला वेरिएंट है वो आपको एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का देखने मिल जाएगा। यू पी सेवन सेवन की बात करी जाए तो इसका जो 43-inch वाला है वो आपको forty three thousand five hundred rupees में देखने मिलेगा, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है। वेल, मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करूंगा कि आप L G U P seven five double zero buy कर लीजिए और उसके साथ में एक मैजिक रिमोट जो कि आपको पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये का मिल जाएगा, आप उसे बाय कर लीजिए। तो टोटल डील जो है वो आपको फोर्टी थाउजेंड के अंदर ही पड़ जाएगी। और U P seven seven buy करने का कोई रीज़न नहीं बढ़ता बनता है, बिकॉज छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा प्राइसिंग वहाँ पर देनी पड़ रही है आपको सिर्फ थिन बेजल्स के लिए। तो मैं रिकमेंड करूँगा U P seven five double zero ही कंसिडर कीजिए। बाकी अगर बजट में है तो सेवन सेवन भी आप कंसिडर कर सकते हैं। यूपी सेवन सेवन का जो 55-inch वाला वेरिएंट है वो आपको फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा और जो 65-inch वाला वेरिएंट है वो आपको नाइन्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा। यहाँ पर अगर आप एल जी की ओलेड टीवीज़ भी लेना चाहते हो तो उनके ऊपर भी काफ़ी अच्छी डील मिल रही है। LG A1 जो कि 2021 में ही लॉन्च किया गया है, इसका जो 50-inch वाला वेरिएंट है वो आपको 50-inch नहीं सॉरी 40-inch वाला जो वेरिएंट है वो आपको यहाँ पर नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल रहा है। काफ़ी अच्छी डील है। अगर आप ओलेड एक्सपीरियंस करना चाहते हो, ओलेड में पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है, तो आप इसे बाय कर सकते हो नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ में। और यहाँ पर आपको तीन साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलने वाली है एलजी की तरफ से। यहाँ पर अगर आप 55-inch OLED Smart TV लेना चाहते हो, ऑब्वियसली बात है ये कंप्लीट गेमिंग Smart TVs नहीं है, लेकिन आप कॉन्टेंट एंजॉय करना चाहते हो तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आते हैं। तो वन लाख टेन थाउजेंड के आसपास यहाँ पर आपको LG BX Smart TV मिल जाएगी। 2020 का मॉडल है ये, इसके ऊपर भी आपको तीन साल की वारंटी मिल रही है। एंड कंटेंट एंजॉय करने के लिए काफ़ी अच्छी ओलेड Smart tv यहाँ पर आपको देखने मिल रही है। तो आप इन टीवीज़ को कंसिडर कर सकते हैं। बाकी बजट अगर आपका अच्छा है, 1.5 लाख तक का बजट है, तो आप LG C1 consider कर सकते हैं, वो भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और वो एक कंप्लीट गेमिंग Smart tv भी है कंटेंट एंजॉय करने के साथ ही, तो वो भी आप कंसिडर कर सकते हैं। वेल, मेरे जो ऑडियंस है उनका बजट जो है मोस्टली वन लाख के अंदर ही होता है, तो मैं ऊपर ज़्यादा नहीं जाऊंगा। अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कीजिए, बिकॉज उसके ऊपर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो हम डिसाइड करेंगे कि आपके लिए कौन सा अच्छा ऑप्शन निकल कर आ सकता है। बाकी इसके अलावा Sony की टीवी पर भी काफ़ी अच्छी डील मिल रही है। Sony इस समय अपने टीवीज पर आपको वन ईयर की वारंटी तो दे रहा है, साथ ही साथ आपको वन ईयर टू शायद से टू ईयर्स की आपको एडिशनल पैनल पर वारंटी दे रहा है, तो आपको टोटल पैनल के ऊपर तीन साल की वारंटी मिल जाएगी Sony के टीवीज पर। तो Sony की तरफ से जो इनकी सबसे बजट कैटेगरी की Smart tv इस समय आपको देखने मिल रही है वो है Sony एक्स सेवेंटी फोर। ये दो हज़ार इक्कीस की एंड्रॉइड Smart tv है, ये आपको इस समय फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगी। एक्स सेवेंटी फाइव की अगर बात करूँ तो वो थोड़ा सा महंगा है, सिर्फ उसमें आपको मोशन फ्लो का ही फर्क देखने मिलता है, तो मेरे हिसाब से एक्स सेवेंटी फोर आपको काफी अच्छे प्राइस पर मिल रहा है। इसके अलावा अगर आपका बजट सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक का है और आप Sony की एक fifty five inch four K smart TV लेना चाहते हैं एंड्रॉइड ओएस के साथ में, तो देन आप जो है फ्लिपकार्ट पर मिलने वाले Sony एक्स सेवेंटी फोर एच को कंसिडर कर सकते हैं। ये 2020 का मॉडल है, लेकिन 2020 और 2021 वाले मॉडल में कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, तो आप इसे भी कंसिडर कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी डील है। 55-inch की स्क्रीन साइज आपको सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री में मिल जा रही है, बहुत ही बेहतरीन डील है, आपको नहीं मिस करनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप गूगल टीवी लेना चाहते हो, गूगल टीवी इंटरफेस आपको पसंद है और आप नए Sony के टीवीज लेना चाहते हो, तो आपको X eighty A J, X eighty J, X eighty five J, X ninety J पर भी काफ़ी अच्छे ऑफर्स मिल जाएंगे। मैं सभी की जो लिंक्स है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग टीवी को चूज कर सकते हैं। एंड uh, ये है सारे बेस्ट डील्स एंड ऑफर्स। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। सबकी जो लिंक्स है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप कंफ्यूज हो कि इनमें से कौन सा लेना चाहिए या फिर आपकी रिक्वायरमेंट कुछ अलग है तो आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए इंफॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।